एलो दोस्तों तो इस वीडियो में मैं आपको एक्ट्रेस का ड्रोइंग स्कैच ड्रोगर के दिखाऊ हुआ एट्प बाइस्टेप शेडिंग की बारे में बताऊ हुआ कि किस तरह किसे सेडिंग करते हैं मैं तब मैं करता हूँ एंड अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके बाइर आइकन को प्रेस करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के सब्सक्राइब कर देना जो ड्रोइंग में इंटरस्ट रखते हैं आँटलाइन की वीडियो मैं यसलिए बढ़ एक हम की आउटलाइन तब करेंग आँगी जिन्हार प्रैक्टिस करोगे यह ज्यादाए निंहिं जुद्धा मैंने बहुत बार दाल भी रकिए हैं लिकिन मैं ज्यादे तार नहीं डालता ग feels good in this video में जो मैंने material use किया है उसके बारे में बताता हूँ सबसे पहले तो यह 0.3 की mechanical pencil है जिससे मैंने यह draw किया है outline यह से draw किया है and 10B pencil के लिए सबसे dark चीज को draw करने के लिए लिए है यह मैंने extender में डाल रखे है अताकि आसानी से पुपड़ी जासे के लिए है कोई नूर की eraser and यह है 2D pencil तो यह material है draw करने के लिए मैं सबसे पहले hair draw करता हूं and मैं उन चीज उन पार्टों को सबसे पहले draw करने की कोशिश करता हूं जैसे कि आप देख पारे हैं जो मेरे हाथ से दूर है आथ के मेरे हाथ से दूर है हाथ के निचे वाले जो इपार्ट वना हूं वह बाद में मेरे हाथ रखने से खराब हो जाए गया उसकी shading बेकार हो जाएगी इसलिए मैं अपने हाथ से जितनी वी चीज़े दी होती है उनको पहले draw करता हूं मैं हेर को ड्रो करने के लिए स्ट्रोक यूज़ करता हूं जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि मैं इनमें हलके हलके स्ट्रोक लगा रहा हूं उसी दिसा में मैं स्ट्रोक लगा रहा हूं उसी डिरेक्शन में हेर के स्ट्रोक दिखाई दे रहे हैं मुझे और मैं अपने जितने भी से जो भी सेडिंग के जो भी पार्टमिंग से दूर मेरे हाथ से दूर होते हैं सबसे पहले में जो करने की कोशिस करता हूं और जब भी मैं स्केन का टेक्स्टर देनी कोशिश करता हूं तो मैं हमेशा अपनी पैंसिल को दूर से पकरता हूं वाइट पैंसिल का मैं इसलिए यूज़ करता हूं जब भी में से मिस्टेक होती है या फिर मुझे सेडिंग में मेरी थोड़ी भी मिस्टेक होती है तब मैं उसका यूज़ करता हूं और कहीं पर ज्यादा हाइलाइट नहीं हुआ उसे हाइलाइट करने के लिए थोड़ी बोच सेडिंग ठीक करने के लिए इसका मैं इस्तमाज करता हूँ बाकी मैं मर्ज बिलकुल नहीं करता कि मुझे अपने सेडिंग ठीक करनी है तो इसलिए मैं मर्ज नहीं करता किसी भी सेडिंग को ब्लेंडर से कर दो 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 कर एंड डार्क पार्ट को ड्रोव करने के लिए मैं उसमें प्रेशर का अप्लाई करता हूँ पैंसिल पे खलका सा प्रेशर देने से हूँ एंड पेपर का टेक्स्टर बिल्कुल रफ है तो इसलिए मुझे ज्यादा पैंसिल का यूज नहीं करना पड़ा करता है झाल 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 इसाँ आपको अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी वीडियो लाइक किजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए, वाटसप गूरूप, फेस्बूक गूरूप इंस्टाग्राम पे सभी जगह शेर कीजिए प्लीज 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 इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल इकन को प्रेस कर लिए जिचा कि लेटेस्ट वीडियो की नोटिक करें आपको मिलती रहे मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए डो डेली डू प्रैक्टिस दू इंप्रोव टेक केर और थेंक यू फॉर वॉचिंग बाई